तो दोस्तो भोला जो की 30 मार्च को ठीयटर फारने के लिए पूरी तरीके से तयार है और उसके साथ रिलीज हो रही है दसरा मूवी जो की तेलूगू मूवी है लेकिन कबजा देखने के बाद साउथ की तरफ से सभी कमन फेका हो गया है और इसका कहीं न कहीं फायदा मिलने वाला है भोला को और सब हिंदी बेल्ट में भोला को एंजोई करने के लिए उल्टे दिन गिनना स्टार्ट कर चुके हैं अब एसे में भोला को जोड़ा जा रहा है पठान मूवी के साथ मतलब जो एसर क्यांस टीम है या इस तरीके समझ लो जो लोग सारुखान के फैंस है वो लोग अपनी टीम बनाकर एसर क्यांस नाम दिये हैं और उन्होंने पठान के लिए फरस्ट डे फरस्ट सो का नारा लगाना शुरू कर दिया था जिससे एसर के के फैंस के अलाबा बाकी और लोग भी पठान का फरस्ट डे फरस्ट सो देखने के लिए एकसाइटेड थे और इसी वज़े से पठान को अच्छी ओपनिंग मिली थी और यार देखो भाई मिलनी भी चाहिए थी त्योंकि पठान की बात अलग ही है लेकिन अब यहाँ एसर क्यांस ने भोला का नारा लगाना शुरू कर दिया है बस भाईयो भोला मूबी भी अब फाड़ कर रख दे आग लगनी स्टार्ट हो चुकी है और बात करें अजे दुगन की तो अजे दुगन अपने सेंस ओफ यूमर की वज़े से जाने जाते हैं जो आज तक किसी भी कोंटरवर्शी का हिस्सा नहीं बने और नाहीं उनका कहीं नाम आया है तो दोस्तों कोई देखे या ना देखे लेकिन सारुखान के फैंस और अजे दुगन के फैंस मतलब एसर कियांस और एडियांस ये तो पक्का फस्ट डे फस्ट सो देखेंगे जिससे भोला को अच्छी ओपनिंग मिल सकती है और भोला रिमेक होने के बाद भी अच्छा खासा बिजनिस करेगी जस्ट आई थिंग और जब से एडवांस बुकिंग स्टार्ट हुई है तभी से भोला और भी ज़्यादा ओडियंस के माइंड में घूम रही है लेकिन एडवांस बुकिंग सिर्फ आइमेक्स 3D और 40X 3D में ही स्टार्ट हुई है जिसने तीन घंटों के अंदर 12,000 से भी ज़्यादा टिकेट विक चुके थे ये आगलाब ज़्यादा भी हो गया होगा पता है मुझे लेकिन 12,000 टिकेट से लगभग 7.5 लाग का कलेक्शन आया था जिसमें 3 लाख आइमेक्स 3D का एड़ है और 3D 2D एडवांस बुकिंग भी जल्दी ही ओपन हो जाएगी तो दोस्तों अजे सर पूरी ने विडियो के साथ तक की लिए भाई टेकेया